नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रोसेनजीत और आप लोग देख रहे हैं Tech help. दोस्तों आज हम इस सर्किट को बनाना सीखेंगे। ये एक पावरफुल stereo amplifier circuit है। तो चलिए शुरू करते हैं और इस सर्किट को बनाना सीख लेते हैं। दोस्तों इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना पड़ेगा एक P A M eight four zero three I C. उसके बाद इस आईसी का four number, five number, six number, twelve number और थर्टीन नंबर पॉइंट हम एक साथ ऐसे सोल्डर कर देंगे। उसके बाद देखिए अब हम इस आईसी का two number, nine number, eleven number और फिफ्टीन नंबर पॉइंट हम एक साथ ऐसे सोल्डर कर देंगे। उसके बाद देखिए अब हमें लेना पड़ेगा एक thousand U F twenty five volt capacitor. उसके बाद इस कैपेसिटर का पॉजिटिव पॉइंट हम इस पॉइंट के साथ और नेगेटिव पॉइंट हम इस पॉइंट के साथ ऐसे सोल्डर कर देंगे। उसके बाद देखिए अब हमें लेना पड़ेगा एक टेन के रजिस्टर और एक हंड्रेड एन एफ कैपेसिटर। उसके बाद इस टेन के रजिस्टर को हम इस आईसी के टेन नंबर पॉइंट के साथ ऐसे सोल्डर कर देंगे। उसके बाद इस हंड्रेड एन एफ कैपेसिटर को हम इस टेन के रजिस्टर के इस पॉइंट के साथ ऐसे सोल्डर कर देंगे। उसके बाद देखिए अब हमें लेना पड़ेगा और एक टेन के रजिस्टर और एक हंड्रेड एन एफ कैपेसिटर। उसके बाद इस टेन के रजिस्टर को हम इस आईसी के सेवन नंबर पॉइंट के साथ ऐसे सोल्डर कर देंगे। उसके बाद इस हंड्रेड एन एफ कैपेसिटर को हम इस टेन के रजिस्टर के इस पॉइंट के साथ ऐसे सोल्डर कर देंगे। उसके बाद देखिए अब हमें लेना पड़ेगा एक one U F sixty three volt capacitor. उसके बाद इस कैपेसिटर का पॉजिटिव पॉइंट हम इस आईसी के एट नंबर पॉइंट के साथ और नेगेटिव पॉइंट हम इस आईसी के नाइन नंबर पॉइंट के साथ ऐसे सोल्डर कर देंगे। उसके बाद देखिए अब हमें लेना पड़ेगा एक hundred U F twenty five volt capacitor. उसके बाद इस कैपेसिटर का पॉजिटिव पॉइंट हम इस पॉइंट के साथ और नेगेटिव पॉइंट हम इस पॉइंट के साथ ऐसे सोल्डर कर देंगे। तो दोस्तों ये सर्किट कंप्लीट हो चुका है। तो चलिए अब हम इस सर्किट को चेक करके देखते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से एक पावरफुल stereo amplifier circuit अपने घर पे बना सकते हैं। तो दोस्तों आज इतना ही, आप लोगों से फिर बात होगी अगले ट्यूटोरियल में। तब तक के लिए bye friends and thanks for watching.